हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing really really well. इस वीडियो में मैं हर एक CA foundation स्टूडेंट से बात करने वाला हूं जो jan 2025 अटेम्प्ट के लिए एम कर रहा है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हमारी डेट शीट के बारे में, हमारे एग्जामिनेशन इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, हमारे Revision Strategy के बारे में, हमारे Preparation Strategy के बारे में, और आपको लास्ट में देंगे एक अमेजिंग सरप्राइज। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा, बेशक अभी 2x पर शिफ्ट कर दीजिएगा। और हाँ मेरे बच्चों, अगर ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहे तो जरूर से वीडियो को थम्स अप दीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, अगर आप एक jan 25 के एस्पिरेंट हैं CA foundation के, तो आप लोगों की डेट शीट जो है वो अपने पास icai ने अनाउंस कर दिया है और आपके पास आपकी जो एग्जाम डेट्स हैं, I hope you all are aware about it. Exam शुरू हो रहे हैं ट्वेल्थ ऑफ जनवरी से, 12, 14, 16 एंड 18, ये फोर डेट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क कर कर रख लीजिए अपने कैलेंडर्स में। सर इन चार दिनों पर आपके चार CA foundation के पेपर होने वाले हैं। दूसरी बात सर, अब CA foundation Jan 25 attempt के लिए अगर हम एम कर रहे हैं तो हमारा एग्जामिनेशन फॉर्म का विंडो किस दिन से ओपन हो जाएगा और हमें कब अपने एग्जामिनेशन फॉर्म्स को भरना है। ध्यान से सुन लीजिए बेटा, ये आपकी रजिस्ट्रेशन डेट्स नहीं है। आप सबसे पहले ca course में रजिस्टर करते हैं अगर आपने jan 25 के लिए पेपर्स देने थे, वो रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी क्लोज हो चुके हैं। ये बात हो रही है एग्जामिनेशन फॉर्म की। हर एक ca अटेम्प्ट से पहले एक एग्जामिनेशन फॉर्म आता है जिसके थ्रू आप अप्लाई करते हैं कि आपने अपकमिंग अटेम्प्ट में पेपर देना है। ये वो वाला एग्जामिनेशन फॉर्म है। तो ये एग्जामिनेशन फॉर्म जो जब से खुल रहा है वो डेट है टेंथ ऑफ नवंबर और लास्ट डेट आपकी सबमिशन की रहेगी एग्जामिनेशन डेट की ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर। इसी के बेसिस पर आप लोगों को आपके एडमिट कार्ड्स इश्यू होते हैं। अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको आपका एडमिट कार्ड आएगा। और दूसरी बात बेटा जी, ट्वेंटी थर्ड नवंबर तक वैसे तो आपने अपना एप्लीकेशन फिल कर देना है एग्जामिनेशन फॉर्म का, लेकिन हाँ इंस्टीट्यूट आपको एक्सटेंशन देते हैं ट्वेंटी सिक्स तक with a late payment fees. लेकिन ये मैं किसी बच्चे को रेकमेंड नहीं करूंगा ये वाली डेट। आप अपने पास इसी विंडो में अगर आप jan 25 के लिए अटेम्प्ट प्लान कर रहे हैं तो टेंथ टू ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर तक आप लोगों ने अपने पास अपने एग्जामिनेशन फॉर्म्स को भर देना है। अब तो तीसरी बात जो आती है वो ये आती है कि सर अभी अपन ने कोर्स कैसे प्लान करना है इस वीडियो के अंदर। सर अगर आप jan 25 के लिए अटेम्प्ट दे रहे हैं तो ध्यान से सुन लीजिए, आपका पूरा का पूरा जो क्लासेस है वो अपने पास आप लोगों ने थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक फिनिश कर देना है। बेटा अपने प्लानिंग्स को ऑब्वियसली अगर आपने jan 25 का एम लगा रखा था तो आपने अभी तक प्रिपरेशन शुरू कर दिया होगा। आप कोशिश करिए आपकी जितनी भी क्लासेस हैं, अकाउंट्स की है, लॉ की है, इको की है, मैथ्स स्टैट्स की है, आप उसको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक मैक्सिमम फिनिश कर दीजिए। उससे ज्यादा उनको प्रोलॉन्ग मत करिए। क्यों? क्योंकि उसमें आपका Revision Plan जो है वो कहीं ना कहीं हैम्पर होगा। आप, आपके पास बहुत समय है बेटा, अगर आप अपने पास स्टार्ट करते हैं तो आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक इजीली अपनी पूरी क्लासेस फिनिश कर सकते हैं। CA foundation बहुत ज्यादा सिंपल है, अगर आप अभी से भी अगर स्ट्रेटजी बना लें तो, और सही मेंटरशिप आपको मिल जाए तो। तो बेटा जी अपने पास अपना कोर्स प्लान कुछ इस तरीके से रखिएगा कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक सभी क्लासेस खत्म हो जाए।
अगर आप थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक अपनी क्लासेस खत्म कर लेते हैं, then we come to the revision plans. Sir अब रिवीजन के प्लान्स हम लोगों ने कैसे रखने हैं अगर हम एक CA foundation Jan 25 के एस्पिरेंट हैं? बेटा हम लोगों ने अपने पास एम करना है कि हम तीन रिवीजन कम से कम कर कर जाएंगे। बेटा देखिए, इंस्टीट्यूट का कोई भी लेवल का एग्जाम हो, फाउंडेशन, इंटर या फाइनल, तीन से चार रिवीजन कम से कम आपको लगेंगी अगर आप उसको उस अटेम्प्ट में क्लियर करना चाहते हैं। हाँ, आप कहते हैं नहीं सर मुझे दो तीन अटेम्प्ट तक बैठना है तो अभी मैं एक बार पढ़ के जाऊंगा, अगली बार फिर पढ़ूंगा, अगली बार फिर पढ़ूंगा, तो आप तीन चार अटेम्प्ट लगा लीजिए। लेकिन अगर आपका एम है कि इसी अटेम्प्ट में क्लियर करना है तो तीन रिवीजन अभी से ही अपने पास लिखकर रख लीजिए, आपको लगेंगी ही लगेंगी बेयर मिनिमम। अब इन तीन रिवीजन्स को हमने कैसे प्लान करना है? बेटा हमने इन्वेस्ट करना है नवंबर एंड दिसंबर 24 इन these revisions, मतलब अपने पूरा टाइम लगा देना है इन रिविजन्स में दो महीने का। अब सर इन दो महीने में हम करेंगे क्या? देखिए दो महीने में मैं अपने पास मानता हूं अप्रोक्सीमेटली मेरे पास सिक्सटी डेज हैं। मैं जनवरी के डेज नहीं गिन रहा जहां पर आपके पास वो फर्स्ट जनवरी से लेकर टेंथ ऑफ जनवरी तक का टाइम है जहां पर आप और टाइम इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो सब हम अभी नहीं गिन रहे। हम अभी अपने पास फोकस क्या कर रहे हैं, सिर्फ नवंबर दिसंबर है, वो तो एक्स्ट्रा डेज हैं, वहां पर हम एक और रिवीजन डाल देंगे। लेकिन अभी के लिए जो तीन रिवीजन हमने अपने पास रखनी है वो कैसे? Let suppose मेरे पास टोटल मैंने मान लिया सिक्सटी डेज है, आइडियली अपन सिक्सटी वन डेज पे जाते हैं बट हम सिक्सटी डेज लेकर चलते हैं हमारे रिवीजन का प्लान। अब सर इस सिक्सटी डेज के अंदर हमने प्लानिंग कैसे करनी है? तीन रिवीजन करनी है बेटा। रिवीजन वन के अंदर अब देखिए बच्चे कहते हैं सर हम सुबह अकाउंट्स पढ़ लेंगे, दोपहर को लॉ, फिर शाम को मैथ्स, फिर अपना इको भी पढ़ लेंगे। ऐसा नहीं करना हमने रिवीजन करते टाइम। हमने रिवीजन करते टाइम होनली सोनली एक सब्जेक्ट को पढ़ना पढ़ना है। अब जैसे अगर मैंने अकाउंटेंसी उठा लिया तो हम सबसे पहले रिवीजन में अपने पास सेवन डेज पर सब्जेक्ट को देने वाले हैं। ध्यान से इन चीजों को अपने पास बेटा वीडियो पॉज कर कर लिख लीजिएगा कहीं पर, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, इनको लिखिएगा जरूर। सात दिन हमने सबसे पहले अकाउंटेंसी को देने हैं, सात दिन उसके बाद लॉ को देने हैं, सात दिन उसके बाद इको को देने हैं, सात दिन उसके बाद मैथ्स और स्टैट्स एलआर को देने हैं। अब सर आप कहते हैं सात सात दिन आप दे दीजिए, बट हमारे को बोरियत हो जाती है सर, बड़ा बोरिंग लगने लग जाता है, ऐसी फीलिंग आती है कि पता नहीं सात दिन में क्या हो गया। ऐसा ना सोचिए बेटा, जब आप सेवन डेज एक सब्जेक्ट को लगातार पढ़ते हैं उस सब्जेक्ट में आपके पास एफिशिएंसीज आती हैं, आप एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक से रिलेट करने लगते हैं और आपको ओवरऑल सब्जेक्ट का अंडरस्टैंडिंग गेन होता है। इसीलिए जब आप पढ़ने बैठे, रिविजन्स करने बैठे, आप अपना पहले कोर्स खत्म कर लीजिए अक्टूबर तक, उसके बाद जब पढ़ने बैठे तो सात दिनों में एक सब्जेक्ट को पूरा खत्म करिए, वन टू ऑल सर। उसके बाद नेक्स्ट सेवन डेज में नेक्स्ट, उसके बाद ऐसे ऐसे आप आगे चलते जाइए। और इसके बाद आपने लास्ट में अपने पास रखने हैं टू डेज ऑफ ग्रेस। इसमें क्या करना है, जो उन सात दिनों में तुम नहीं कंप्लीट कर पाए थे, अकाउंट्स के एक दो टॉपिक रह गए थे, लॉ के एक दो टॉपिक, कोशिश करिए मैक्सिमम उसमें से वो टू डेज ऑफ ग्रेस जो हम आपको दे रहे हैं वो उसमें कवर कर लीजिए।
अब थर्ड पॉइंट यहां पे लिखा है एग्जाम अटेम्प्ट दिसंबर 23। अब सर इस बात का क्या मतलब है? बेटा हर एक रिवीजन के साथ एक एक अटेम्प्ट प्रैक्टिस करो। मैं आपको शॉर्ट शॉर्ट फॉर्मूला दे रहा हूं, आपके पास आपका जब तक आप फाइनल जब पेपर में पहुंचेंगे ca foundation के, वहां तक आपका प्रेजेंटेशन भी सुधर जाएगा, स्पीड भी सुधर जाएगा, एक्यूरेसी भी आ जाएगी। ध्यान से सुन लीजिएगा। ये सात दिनों को आपने अपने पास दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, six and half days, six and half days ये आपके लिए आपका स्टडी टाइम होगा, एंड लास्ट का जो हाफ डे रहे आपके पास रहेगा बेटा, उस दिन आपने अपने पास दिसंबर 23 का पेपर उठाना है। इंस्टीट्यूट के वेबसाइट से जाके आप अपने पास डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ उसमें आपको ऐसा टॉपिक एक आध मिलेगा जो दिसंबर 23 का आपका, जैसे अकाउंट करंट का टॉपिक था, अगर अकाउंट्स की बात करूं वो सब कट गया है, डोंट वरी अबाउट इट, आप उन क्वेश्चंस को छोड़ दीजिएगा। बाकी अपने पास अपने सारे क्वेश्चंस लिखकर करिएगा तीन घंटे के टाइम स्पैन में, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। ये सिर्फ दिसंबर 23 वाले अटेम्प्ट पे ही होगा क्योंकि उससे उस टाइम पे कोर्स दूसरा था, लेकिन परेशान होने की जरूरत नहीं है कि सर एक आध क्वेश्चन चार पांच नंबर का होगा वो अकाउंट करंट का और दूसरे कंसाइनमेंट वगैरह का जो हट गए हैं, दैट्स ऑल राइट। आप उन क्वेश्चंस को छोड़ के बाकी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिए। सर आधे दिन में आपने अपने पास ये एग्जाम लिखना है और शाम को उसको उसके सजेस्टेड से कंपेयर करना है। बात समझ में आ गई पहले रिवीजन प्लान की। हर सब्जेक्ट के लिए यही करना है। मैंने अकाउंट्स का एग्जाम्पल लिया था, हर सब्जेक्ट के लिए इंटू फोर किया, 28 डेज, मतलब पूरा नवंबर का महीना आपका इसी में निकल जाएगा, फुल नवंबर रिवीजन वन में चला जाएगा। जब आप पैर रखेंगे दिसंबर में, फिर आपने पांच पांच दिन देने हैं हर एक सब्जेक्ट को। पहली रिवीजन कर चुके हो, थोड़ा टाइम अपना कट शॉर्ट करो, स्पीड बढ़ाने की कोशिश करो, और चार सब्जेक्ट आपके बीस दिन में हो गए। Again give yourself two days of grace. In two days of grace में सर क्या होगा, जो आपके पास आपके सब पार्ट्स आप नहीं पढ़ पाए थे अपने उन पांच दिनों में, उनको आप अपने पास यहां रिवाइज करिए। और एग्जाम अटेम्प्ट कौन सा देना है, जून 24 वाला, ये लेटेस्ट स्कीम पे हुआ था, इसमें कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ना, सारे क्वेश्चन तुम्हारे लिए एप्लीकेबल हैं। इसका भी डिवीजन कैसे करना है बेटा, जब आप अपने पास पांच दिन दे रहे हैं तो साढ़े चार दिन और आधे दिन में आपने इसको डिवाइड करना है। साढ़े चार दिन में अपने अपना स्टडी करना है और लास्ट आधे दिन में आपने अपने पास जाकर अपना एग्जाम लिखना है और शाम को उसको उसके सजेस्टेड से कंपेयर करना है। सर थर्ड रिवीजन में क्या करना है, अब दो दो दिन देने हैं। अब यहां पे क्या होगा, तुम अपने पास ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर तक पहुंच जाओगे। आखिरी के जो आठ दिन हैं, अब दो दो दिन देने हैं हर एक सब्जेक्ट को। बेटा पेपर में तो दो दो दिन ही होंगे, मतलब आधा दिन जिस दिन पेपर देके आए उसके बाद एक दिन और आधा दिन सेकंड पेपर से पहले, तो दो दो दिन देने हैं आपने अपने पास हर एक सब्जेक्ट को। इसको भी आपने ऐसे ही डिवाइड करना है, one and half day and half day. हाँ, वन एंड हाफ डे में कंप्लीट रिवीजन करना है एक सब्जेक्ट का। सर इम्पॉसिबल है। बेटा इम्पॉसिबल नहीं है। तुम्हें जब तुम्हारे फाउंडेशन के पेपर आएंगे तुम्हारे पास effectively one and half to two days ही होंगे अगले अगले पेपर में। अकाउंट्स के बाद लॉ में जब आप जा रहे होंगे वन एंड हाफ डे का ही टाइम है आपके पास इफेक्टिवली अगर बात करें तो। यहां पर आपने अपना स्टडी करना है और यहां पर आपने अपना एग्जाम लिखकर शाम को उसको चेक करना है। दो दो दिन के आपने शेड्यूल बनाने हैं।
लगातार आठों दिन मेहनत करनी है। उसके बाद आपने अपना एग्जाम अटेम्प्ट करना है सितंबर 24 का। जैसे दो दिन अकाउंट्स पढ़ा तो दो दिन अकाउंट्स के हैं तो one and half day accounts पढ़ा और उसके बाद सेकंड डे पे, सेकंड डे के एंड पे अकाउंट्स का पेपर, थर्ड डे और फोर्थ डे लॉ पढ़ा, फोर्थ डे के एंड पे लॉ का पेपर, फिफ्थ और सिक्स डे इको पढ़ा, fifth day eco, six day के एंड पे इको का पेपर। तो इस तरीके से आपने अपनी प्लानिंग्स करनी है। अगर ये आपने अपने पास अपना शेड्यूल अपना लिया बेटा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 24 तक आप ऐसे बैठे होगे कि सर आप कुछ भी पूछ लो मेरे को सब कुछ आता है। ये सीरियसनेस आज से ही आप अपने पास इनकॉर्पोरेट कर लीजिए, बेस्ट रहेगा। जितना ज्यादा आप इसको डिले करेंगे, जितना ज्यादा आप प्रोलॉन्ग करेंगे, आपको उतना ही लास्ट में जाकर चीजें हश मिलेंगी। इन चीजों को हश कर कर कुछ फायदा नहीं होता। जितना अच्छा रिवीजन आप करेंगे उतना अच्छा एग्जाम आपका जाएगा। इसके बाद सर एक मैंने कहा था आपको सरप्राइज दिया जाएगा सेशन के, ये जो वीडियो है इसके एंड में सरप्राइज ये है कि बेटा अब आप लोगों की प्रेपरेशंस को और बढ़िया करने के लिए हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं प्रैक्टिस सीरीज। अब ये प्रैक्टिस सीरीज किस चीज की होने वाली है सर? जो हमारे लेटेस्ट आरटीपीज, एमटीपीज, पीवाईक्यूज में जो क्वेश्चंस आए हैं उसको हम आपके लिए बिल्ड कर कर ला रहे हैं चैप्टर वाइज कि भाई ये वाली आरटीपी जून 24 में एक अच्छा क्वेश्चन आया था बीआरएस का, सर सितंबर 24 की आरटीपी में एक अच्छा क्वेश्चन आया है डेप्रीसिएशन का। उन अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अब प्रैक्टिस सेशंस के थ्रू हम अपने पास iWision पर आप लोगों के लिए अपलोड करेंगे। आप लोगों ने करना यह है, अपने पास उन सेशंस को रेगुलरली देखना है। आपको अगर क्वेश्चन आता है तो आप मुझसे पहले उस वीडियो में सॉल्व कर लीजिए, और अगर नहीं आता तो मेरे साथ सॉल्व करिए। इससे होगा ये आपका आरटीपी, एमटीपी, पीवाईक्यू भी मेरे साथ प्रैक्टिस हो जाएगा विद फुल कॉन्सेप्ट। हम अपने पास क्या करेंगे, उस क्वेश्चन को पूरा एक फुल फ्लेजेड बड़ा क्वेश्चन उठा के प्रैक्टिस कर लेंगे, हमारा पूरा चैप्टर में कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपने आप। अब अपने पास करो ये, फटाफट से iWision के चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि अब जैसे ही ये प्रैक्टिस सेशन शुरू हो, प्रैक्टिस सीरीज शुरू हो, आपके पास नोटिफिकेशंस आते रहें। जैसे जैसे हम वीडियो अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे कि सर का एक नया वीडियो और आ गया बीआरएस पे, एक इन्वेंट्री पे, एक डेप्रिसिएशन पे। तो वो वीडियोस के थ्रू अब हम क्या करेंगे, धीरे धीरे अपने प्रैक्टिस को बिल्ड करते जाएंगे। और एक इंपॉर्टेंट बात बेटा, जो बच्चे भी अपने पास अगर CA foundation accounts में स्ट्रगल कर रहे हैं अभी भी और jan 25 का एम लेकर बैठे हैं, मई 25 या सितंबर 25, CA foundation accounts का आप फुल कोर्स मेरे साथ स्टडी कर सकते हैं बेटा, 100% course at a cost of just one triple nine, जिसमें आपका प्रिंटेड बुक भी है, अनलिमिटेड व्यूज भी है, रिकॉर्डेड बैकअप्स आपके अनलिमिटेड व्यूज पे हैं, टेस्ट सीरीज भी हो गया, डाउट सपोर्ट भी हो गया, हर एक चीज आप लोगों को जो है इस कोर्स में मिलने वाली है at a nominal price. One triple nine में आप अपने पास हमारे साथ फुल CA foundation accounts का सिलेबस कवर कर सकते हैं। अगर आपके लिए नहीं तो अपने किसी दोस्त को बता दीजिए इस बारे में, अपने दोस्त को रेफर कर दीजिए, वीडियो उससे शेयर कर दीजिए, ताकि अगर वो स्ट्रगल कर रहा है तो वो अपने पास एट अ नॉमिनल कॉस्ट अपने पास अपना CA foundation accounts का फुल सिलेबस कवर कर सके।
आई होप ये वीडियो बहुत यूजफुल रहा होगा। वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस Revision Plan और अपने पास इस कोर्स के प्लान को जरूर जरूर से अपने पास कहीं पर लिख लीजिएगा और इसको इंप्लीमेंट कीजिएगा। ये ना हो ये सिर्फ पड़ा रह जाए, आप लोगों ने इसको इंप्लीमेंट भी करना है। I wish you all the very best, God bless you all. मेहनत करते रहिए, हार्डवर्क करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, अगले स्ट्रैटेजी सेशन में, जिसके लिए आपने iWision के चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना है। Okay, bye bye, tata, take care, God bless you all.